हाई गाई गुट मॉर्निंग और वेलकम बैक तो माई चैनल आज मैं आपके साथ दो डियोडरेंट का कमपैर्जन करने वाली कौन सा मुझे ज्यादा पसंद आया तो यह है नीविया का पर्ल और ब्यूटी डियोडरेंट जो कि 48 और प्रोडक्शन देता है और यह है इस पिंच का पर्फ्यूम डियोडरेंट जो कि 24 और प्रोडक्शन नहाँ पर लिखा हुआ है कमपनी ने चाही है तो बात करते हूं नीविया की सो अगर बहुत ही आपको लाइट फ्रेंट फ्रेंगेनस परसंद तो नीविया आपके लिए अच्छा हो सकता है यह मिलता है हमें 250 रुपीज का बात करती है क्वांटेटी की तो गाईज 200 अमल की कॉंटेटी है और यह है 150 अमल की कॉंटेटी तो प्राइज वाइज यह सस्ता है और अगर आप इसको ऑलाइन पचेस करते हैं तो इस पिंज का नाइका से हाड़ी आपको 200 तक आप मिल जाता ह है और यह वाला जो है यह भी आपको थोड़ा सा रिसकाउंट साथ मिल जाएगा तो अभी मिल जाए 225 रुपी है इसका actual MRP तो अगर MRP की बात करें और कॉंटेटी की बात करें तो दोनों डिफरेंट डिफरेंट है तो गाईज अगर आपको चाहिए लॉंग लास्टिक की बात करें तो मुझे जो मेरा परसनल एक्सपियेंस रहा मुझे इस पेंच का ज्यादा लंबा लगा यह 5-6 अवर्स तक बिल्कुल मतलब किसे करते हैं खुश्बू एज बनी रही और 4-5 अवर्स के बाद ही बिल्कुल लगा कि हां कुछ लगाया वह है पर नीवय मुझे का आपके नीवय ज्यादा अच्छा लएगा पर अगर आपको थोड़ अच्छी फ्रेंगनेंस तेज चाहिए लोंग लास्टिक चाहिए अगर आप ओफिस गोइंग है कॉलिज गोइंग गर तो आपके लिए स्पिंज ज्यादा अच्छा लएगा तो गाईज ओवर और मेरा अगर पूछा जाए तो मुझे ज्यादा प्रसंद आया इसकी फ्रेंगनेंस बिल्कुल गर्लिश है और बहुत ही प्यारी फ्लॉवर्स टाइप की खुश्बू है काफी रिफ्रेशिंग है इसकी खुश्बू के बाद काफी अच्छा फील होता है और तो मुझे ज्यादा पशंद टाइप पसंद आ पर दोनों में आपको मैंने बता दिया प्राइज वाइस भी ओ फ्रेंगनेंस वाइस भी और अगर आपको तेज पसंद ने तो आप स्पिंज की तरफ सकते है पर अगर आपको लाइट पसंद निवय डफ ड़क्त अब तो गयां यह था मेरा